बर्ड सीड पूरी दुनिया में मशहूर है, हर कोई इसके बारे में जानता है। डॉक्टर भी बर्ड सीड का इस्तेमाल करते हैं। डॉक्टर Birdseeds का इस्तेमाल Kidney की बीमारी के इलाज के लिए करते हैं और सभी लोग भी इन सीड्स का इस्तेमाल अपने पंछियों के लिए करते हैं। लोग यह सोचते हैं कि यह सीड्स ओनली पंछियों के खिलाने के लिए ही होता है, पर वह यह नहीं जानते कि इन सीड्स को वह खुद भी खा सकते हैं और इनको खाने के फ़ायदों को उठा सकते हैं, इनके खाने के फ़ायदों को का फ़ायदा उठा सकते हैं इनको खाकर, जिससे कि उन्हें बहुत सारी बीमारियों से में फ़ायदा होगा। अब आपको यह सुनने में बहुत ही अजीब लग रहा होगा कि पंछियों के खाने वाले खाने को हम कैसे खा सकते हैं और उसका हमारे लिए क्या फ़ायदा होगा। दोस्तों, यह बिल्कुल सच है। इन Birdseeds को खाने से आपका पाचन तंत्र अच्छा होता है। इसका पौधा भी हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। इसका पौधा आपके एजिंग इफेक्ट में सुधार कर सकता है, आपकी जो उम्र बढ़ने की प्रक्रिया है उसको रोक सकता है। इसके अलावा भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट हैं। Birdseeds का खाना डायबिटीज़ में भी काफ़ी लाभदायक है। यह इससे रामबाण की तरह काम करता है डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में। यह सीड्स को खाने से आपकी पेनक्रियाज regenrate होती हैं। यह आपके ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है और आप हेल्थी जीवन जी सकते हैं। यह सीड्स आपको कई तरह के हेल्थ बेनिफिट प्रदान करता है और बहुत सारे हेल्थ प्रॉब्लम को ठीक कर सकता है। यह मोटापे में भी रामबाण की तरह काम करता है। अगर आप इसको कंटिन्यू सेवन करेंगे तो आपका मोटापा कुछ ही दिनों में छूमंतर हो जाएगा। गठिया रोगों को जड़ से ख़त्म कर देता है यह सीड। डायबिटीज़ में भी रामबाण की तरह काम करता है। आपकी उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को रोक देता है, आपको हमेशा जवान बनाए रखता है यह सीड्स। आइए जानते हैं Birdseeds के सेवन की विधि। आप इस सीड्स का सेवन कैसे कर सकते हैं, कैसे आप इसका उपयोग कर सकते हैं। आपको करना बस इतना है कि Birdseeds के पाँच चम्मच लेकर इनको रात के समय पानी में भिगोकर रख दें और अगली सुबह इन सीड्स को पानी से बाहर निकालकर ब्लेंडर में डाल दें और अब इस ब्लेंडर में थोड़ा सा दूध लेकर वो भी इसके अंदर डाल दें। अब इसको अच्छे से मिक्स कर दें ब्लेंडर को चलाकर। बस आपकी ड्रिंक तैयार है आपके सेवन के लिए और सभी बीमारियों का सफाया करने के लिए। आप इसका सेवन अपने दिन की शुरुआत के साथ करें और रात को सोते समय भी इस ड्रिंक का सेवन करें। दोस्तों, यह ड्रिंक आपको सभी प्रकार की बीमारियों से मुक्त करेगी और आप जी पाएंगे हेल्दी जीवन और डायबिटीज़, Kidney प्रॉब्लम और लीवर जैसी प्रॉब्लम को कर देंगे ना। तो।